आप सब ठीक होंगे तो आज हम लोग यह इतना दर्शी स्टिकने वाला चिकन फ्राई बनाएंगे तो चलिए देखते हैं इसको कैसे बनाना है यहां पर इसके लिए मोटी वाली हरी मेर्श दहनिया लैसुन के चेक कर लिया और यह कर लिया और यह कर लिया है सबसे पहले जो कर लेंगे यहां पर जो हमारे लैसुन की कर लिया थी हमने उनको किस लिया है बाइद भी अगर आपको यह ग्रेट यूस नहीं करना तो आप डारेक जो है जिंजर गालिक पेस्ट होता है वह भी यूस कर सकते हो यहां पर जो हमने मोटी वाली मेर्श लीती हम उसको भी अच पर जो हमारा धनिया है उसको भी चॉप कर लेंगे अब यहां चॉप करने के बाद हमने आधा किलो चिकेन लिया है अब यहां पर हमने एक बाल लिया है इसमें हम तकरीबन 100 ग्राम दही डालेंगे इसके बाद जो हमनारा अधरा क्लैसोन धनिया और चिली पेपर है वह मोट अधर नमक जालेंगे आधि चोटी चमच आप चाहँ तो काला नमक भी डाल सकते हो इसके बद हमने आदा चमच आट मसाला डाला है अब हम जो कश्मीरी लाज में चोड़ती है वो दो चमच डालेंगे आप अपनी तीखे पन के हिसाप से डाल सकते हो यहां पर आदा चमच अब हम एक हम छपते है और अधर है इसको अच्छी तरीके से हमने मिक्स करना है अच्छे से अब यहां पर एक बड़ा में बेसंज दाना है अ आ यहां पर हमने अमक दाला है आप अपने देश के ऑकवृ डालना वा थोड़ा साफ्ट गलर रणा है अब इसको अच्hing तेश अच्छा आ रहा है अब इस पे का Dri tienjariegen रुड़ी होनके आप जो हिमारा chicken है उसके ओपर दाल दीजा क्या है अब डालने के बाद हम जानने ही मिक्स कर लें 여러분들om क्याय में है क्याओना आश्चा है वाल Candia यूंट करता है तौहाँ क्या शव्य année तो प्राइब चुका है अब हम इसको एक स्टील वाले बाल में ट्रांसफर कर देंगे और इसको हमें तकरीबन एक से दू घंटे के लिए फ्रीज में छोड़ देना है तो आवर्स लेटर बाद हम इसके बार निकाले अब हम इसके बाद चटनी प्रेपेर करेंगे इसके टमाटर डाले के लिए ने तो अत्मो जालेकर रहे है और इसके बाद हम नमक डाल रहे हैँ है यह अपने के लिए घ्र की बनी हुऊ है रहे क्टागब दो ठाही डालने के में टाльमटायi कंभाल चैया में zarczo का टेल ह्रूत कैणा यहां लेका यहां तो तो हम गरम हो चुछा है तो हम छिकन के पीस्स आखिए चिकन के पीस तो अब जैसे यहां पर मेरी अम्या आपको देख रहा है वीडियो में कर रहे हैं एक करके जो चिकन पीसे से उनको फ्राइ होने के लिए डाल रहे हैं आपने वी बिल्कुल इसी तरीके से करना है और इनोंने हां पे इसको चो कढ़ाई से लकत अचला है में भी शायद जा देना इसलिए माई दीवी गाई समय ना इनको 10-15 मिनट तक ही टीप फ्राइ करना है तो इतने हमारा चिकन प्रिपेर हो रहा है इतने हम यहां पर प्यास को रिंग शेप में काट रहे हैं एचली हम यहां पर ग्रेट कर रहे हैं आप भी कर सकते हैं बहुत इसली हो जाती है फिर य बस रैडी होने ही वाला है तो हम इसको ना थोड़ से कर्ची से इसे हिला लेंगे और इसके बाद चीमते से हम इसको पलट लेंगे जो चिकन के पीसे से हैं अब देख सकते हो यह बिलकुल हमारा चिकन हो रैडी हो चुका है तो हम इनको बाहर निकाल लेंगे और इनकी प्लेटिंग करतेंगे तो यहां पर हम थोड़ा सा उपर से लेमन स्क्वीज करेंगे तो यह टेस्ट अच्छा था है और हमने इसको जो चटनी वाला वह तर राय था उसके साथ सर्फ किया और यह बहुत ही दिलेशिस बहुत ही आप लोग भी ट्राय करो हमें कमें बेट सरूर बताना आपको कैसा लगा तो गाइस एक और जीज आपको जो भी अगली रreципy चाहे आप कमेंट बेट बताना और अब चाहो तो अपने रेसिपिस भी हमार सार शियर कर सकते हो हम सरूर ट्राय करेंगे थैंक्स फौ आशर्ड झाल झाल झाल